नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप देख रहे हैं संजी वर्मा राजिजिंग संग दूद पर छिड़ा घमासान हाँ, आज एक अनोखी कहानी लेके आया हूँ लास तक देखेगा, आप दूद की लड़ाई सुरू हो गई है अमूल मिल्क प्रड़क्ट का बाइकाट हो रहा है कहां हो रहा है, क्या ये पॉलिटिकल गेम है या वास्तम में कुछ इसके पीछे है पूरा बताएंगे दोस्तों जहां पुराने समय में मेरे देश में दूद की नदिया बहा करती थी परशुधन को एक एसेट के रूप में माना जाता था घर घर में दूद और दही का उत्पादन होता था वहीं अब दूद और घी का बिजनिस एक बड़े कार्पोरेट के रूप में तयार हो गया है मुनाफे का एक व्यपार हो गया है अब डिसाइड होने लगा है कि कार्पोरेट भी इसकी लड़ाई में पीछे नहीं है वहीं दूद को लेकर एक स्टेट में ऐसा घमासान मचा हुआ है क्या है पूरा मामला बताएंगे वन बाई वीडियो को आखरी तक देखिएगा देखिए पहले ये कुछ वीडियोज पूरा में लगा है update in the poll-bound state of Karnataka because just ahead of the elections another controversy of milk products is now erupted in the state. Former Chief Minister Siddhar Amaya has tweeted on Amul milk products being sold in Karnataka जी हाँ दूत पर जंग, आखिर क्या है Amul और नंदनी का विवाद नंदनी एक Karnataka का नंबर वन milk brand है जो Amul की entry से परिशान है इसको एक political मुद्दा बना दिया गया है दरशल पांच अपरेल को Amul के corporate office से एक tweet किया गया Amul के office से एक tweet किया गया कि वो बेंगलूरू में entry ले रहे हैं और दूद और दही के उत्पादन की आपूरती अब वो करनाटक में भी करेंगे इस एलान के बाद इस tweet के बाद Congress ने इसे एक चुनावी मुद्दा बना लिया क्योंकि चुनाव करीब थे 10 मई को करनाटक में चुनाव होने है तो कहीं न कहीं चुनावी मौसम में ये tweet Amul को भारी पड़ गया और दूद की entry पे एक विवाद सुरू हो गया कहीं न कहीं देश का सबसे बड़ा milk product Amul करनाटक में entry मिलती हुई नहीं दीख रही है पूरी तरीके से पुर्जोर पे विरोध सुरू हो गया है सब भी दल एक हो गए है कॉंग्रेस इसके पूरी तरीके से विरोध में उतर आई है कहीं न कहीं उसे लगता है कि ये नंदनी के खिलाफ गुजरात के प्रमुक ब्रांड Amul का एक शर्यंत है Amul आनंद एक गुजरात में जगे है वहां से इसको सप्लाई किया जाता है और अब वो पूरे देश में अपनी पैंट बना चुका है सबसे चाहिता Amul को माना गया है Amul ब्रांड को माना गया है और कहीं न कहीं दूद के रेट और दूद दही घी वगरा के रेट जो है Amul डिसाइड करने लगा है किस स्टेट में क्या रेट होंगे एक तरीके से Amul पूरी तरीके से उसका इंफ्लेंस रहता है जहां नंदनी एक करनाटक का ब्रांड है और वहां से सप्लाई किया जाता है तो कहीं न कहीं वहां के नेताओं को कॉंग्रेसी नेताओं को ये लग रहा है कि ये नंदनी के खिलाफ एक शर्यंत है और नंदनी पे कपज़ा करने का Amul का एक बहुत बड़ी चाल है तो बहुत सारे एंटी गॉर्मेंट पार्टीज हैं वो एक जुठ हो गई है जे डियेस हो, कॉंग्रेस हो वो सब एक जुठ होके इसके समर्थन में उतर आई हैं कि हम नंदनी को यहां चलने देंगे Amul को नहीं चलने देंगे उनका मानना है Amul की स्टेट में राज्य में जरूरत नहीं है उनके हाँ खुद नंदनी के अलावा और 11 ब्रांड है जबकि 70% मार्किट नंदनी के पास है करनाटक के कंग्रिसी निताओ का कहना है हमारा दूद और हमारी मिट्टी बहुत मजबूत है हम इसी के बल पे अपने स्टेट को आगे बढ़ाएंगे नंदनी ब्रांड एक तरीके से करनाटक मिल्क फेडरेशन का दौरा मार्किटिंग किया जाता है नंदनी बैंगलूरू में मिल्क सप्लाई करने वाले सबसे बड़ा ब्रांड है बैंगलूरू में जो मिल्क सप्लाई होता है बैंगलूरू में मिल्क सप्लाई करने वाला सबसे बड़ा ब्रांड जो है नंदनी है जबकि नंदनी की कुल कैपसिटी जो है 23 लाख लिटर दूद प्रोडक्शन की परती दिन ये इतनी मात्रा में कर सकता है लेकिन एक डिफरेंस है जहां अमूल का टोंड दूद भी 54 रुपी लिटर पूर देश में बेचा जाता है वही नंदनी 39 रुपीज में करनाटक में बेचा जा रहा है फुल क्रिम मिल्क जो है तो जनता को भी ये भी लग रहा है कि अमूल के एंट्री के बाद कहीं ऐसा ना हो मिल्क महंगा हो जाए दूद महंगा उन्हें मिलने लगे क्योंकि अमूल जहां भी जाता है अमूल deciding factor हो रहा है एक तरीके से मिल्क का रेट हर साल में दो बार बढ़ाए जाता है और धीमे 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 मिल्क का रेट बढ़ता चला जाता है लोकल जो मिल्क सप्लायर हैं, मिल्क प्रडक्शन करने वाले किसान हैं वो भी उसी रेट में मिल्क बेचने लगते हैं ये इस तरीके की कुछ वीडियों हैं अमूल को पैरों के तरह रोंदा जा रहा है सबसे चहेता ब्रांड है देश का जो छोटी सी गुडिया उस पे बनी होती है उसका पोस्टर आप देख रहे हैं करनाटक में पूर जोर विरोध हो रहा है सरकार ने इसके लिए बचाओ में भी सरकार उतरी है उनका कहना है विपक्ष ने ये एक पॉलिटिकल मुद्दा बना लिया है करनाटक के मुख्यमंत बासवराज बोमई ने कहा कि विपक्ष बिना वज़े इसको राजनितिक रंग दे रहा है उन्होंने का राज में नंदनी के अलावा अठारे और अलग अलग ब्रांड है ग्यारे नहीं है अठारे ब्रांड अलग अलग है जो मिल्क प्रोड़क बेचते हैं नंदनी हाला कि 70% का मार्केट शेयर लिए हुए है और नंदनी देश का परमुक ब्रांड है और बैंगलूरू में ये सबसे परमुक है अमूल के आने से नंदनी को भी फाइदा होगा 30 परदा से क्या होता क्या है कि जनता को उसका फाइदा मिलता है लेकिन ये सायद कहीं न कहीं असलियत से परे है क्योंकि अमूल की एंट्री के बाद रेट बढ़ जाता है 23 लाक लिटर दूद की नंदनी सप्लाई करता है अकेले बैंक डूरी में और टोटल प्रोडक्शन शमता जो है उसकी 33 लेक लिटर पर डे है और 49 रुपे में ये बिचा जाता है वहीं टोट अमूल का बिकता है वो चमौन रुपे में बिचा जाता है इस टूट के बाद ये अमूल के ऑफिस से ये टूट किया गया और इस टूट के बाद ये पॉलिटिकल मुद्दा बन गया कार्णाटक मिल्क फेडरेशन के खिलाफ इसको एक शर्यंत बताया गया जबकि अमूल जो बेस्ट कोपरेटिव सोसाइटी के जी सी मन अफ अमूल के जो ब्रांड है जिनकी तरफ से ये टूट किया गया उनको ये माना जा रहा है कि नंदनी को खतम करने की तैयारी है और नंदनी अभी हमारा प्रमूख लोकल ब्रांड है और वो सही रेट में 39 रूपी पर लिटर में फुल क्रिम मिल्क हमें मिल जाता है तो कहीं न कहीं अमूल की एंट्री के बाद मिल्क महंगा हो जाएगा और ये कहीं न कहीं राजनितिक मुद्दा भी बनता चला जा रहा है तो नंदनी और अमूल का अगर जो मोटा मोटा एक कंप्रिजन करेंगे कंपनी का 1974 में नंदनी फांड़िट की गई नंदनी ग्रूप जो फांड़िट हुआ और जबकि अमूल जो है देश की आजादी के साथ साथ 1948 में ये अमूल ग्रूप का फांड़िशन हुआ था और अमूल को एक स्वेट कुरांती के रूप में भी इसको जनम दाता कहा जाता है अमूल की वज़े से स्वेट कुरांती देश में आई लोकेशन बैंगलूरी कॉर्नाटका से आता है नंदनी जबकि वो आनंद गुजरात में इसका आफिस है वहां से इसका जनम हुआ टर्न ओवर अगर बात करेंगे तो 19,784 करोड की टर्न ओवर है नंदनी गुरूप की और जबकि 65,000 करोड की टर्न ओवर है अमूल की तो कहीं भी comparative analysis देखेंगे बहुत अमूल के मुकाबले कमचोर ब्रांड है कुछी स्टेट में मटके रह गया है और 2.4 मिलियन प्रोडूसर है इसके इतने किसान दूद पैदा करते हैं जबकि अमूल में 3.64 मिलियन जो फार्मार्स हैं वो दूद प्रोडूक्शन करते हैं दूद की पैदावार करते हैं और अमूल तक पहुँचाते हैं टोटल मिल्क टेंडरिंग कैपसिटी जो है 1 मिलियन लिटर पर डे है लगबग 1 मिलियन लिटर और इसकी 5.2 मिलियन लिटर पर डे है जो अब बढ़ गई है जो नंदनी की कैपसिटी है 33,000 लिटर पर डे के करीब अब हो गई है 33,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 दूद का कलेक्शन अमूल के द्वारा किया जाता है तो ये लड़ाई अब सड़क पे उतर रही है लोग अमूल के खिलाफ आवाज उठा रहे है सड़कों पे उनके पोस्टर फाड़े जा रहे है पैरों के तले रोंदे जा रहे है इस तरीके का एक कैमपेंग सोशल मीडिया पे भी चला हुआ है क्यों गर्म हुई अमूल और नंदनी को लेकर बहस और टीवी चैनलों पे इसको दिखाया जा रहा है लगातार जैसा कि मैंने आपको वीडियो में दिखाया सोशल मीडिया पे चलता जा रहा है ये नियूस देखिए दूद मांगोंगे तो चीर देंगे करनाटक के चुनाओं में अमूल को एक मुख्या मुद्धा बना के एक बबाल मचा दिया गया है तो ये में लड़ाई ही चुनावी नजर आ रही है अमूल विपक्ष को अमूल की एंट्री पे आपती है करनाटक के विपक्षी दलो ने आरोप लगाया है कि अमूल भाजपा समर्थित एक ब्रांड है जो करनाटक मिल्क फेडरेशन धंदनी के खिलाफ एक शड़ियंत है जिसमें प्रमुक आवाज उठाने वालों में पूर मुख्यमंत्री सिद्धर मया रहे और इसके साथ साथ फिर कॉंग्रेस के और निता भी मुख्यमंत्री के खिलाफ आवाज उठा रहे है बसराव बोमई जो करनाटक के प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री है उनके उपर आरोप लगाया जा रहा है कि कही ना कहीं ये नंदनी को नश्ट करने की एक साजिस है शशीर थरूर ने भी इसको नंदनी के समर्थन में उतर आए हैं और ये आवाज उठाई है कॉंग्रेस के आरोप पे बीजेपी ने पलटवार किया है और कहा है कि ये देश की तरक्की रोकने का एक जो विपक्ष है उसका एक हदकंडा है और हम अमूल को टक्कर में लाके एक मजबूत मार्किट दे रहे हैं कम्टिशन होगा तो रेट कहीं न कहीं जंता को कम मिलेगा तो दूद पे पूरी तरीके से घमासान चिड़ा हुआ है करनाटक में जियासत सैद दूद पे हो रही है दस मई को होने वाले चुनाओ में ये पता लगेगा कितना असरदार होता है मुद्ध क्योंकि इसको एक पॉलिटिकल गेम के रूप में ही माना जा रहा है अमूल का वहाँ बाइकाट हो रहा है और पूरी तरीके से दूद पे घमासान चिड़ा हुआ है तो दूद और दही की राजनिती भी दोस्तो अब सड़क पे आ गई है जिस देश में दूद की नदिया वहां करती थी वहां आज दूद एक राजनिती का मुद्ध भी बन गया है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही देखते हैं किस करवट उट बैठता है देखते हैं विपक्ष के दोरा उठाया गया है मुद्ध कितना पावरफुल तरीके से उनको फाइदा पहुचाता है पूरी तरीके से चुनावी मुद्ध ये नजर आ रहा है तो आज के लिए इतना ही देखते रही है संजी वर्मारा आजिंग सान और लाइक और शेयर करना मत भूलिए परावर में एक रैड बटन भी है इसी तरीके की क्लिक और इंफॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए उस रैड बटन को दवाना बहुत ज़रूरी है एक उपकार आप करते चले जाईए थैंक यू जाहिन